शेख हसीना सरकार का तख्ता पलट कैसे हुआ? एक छोटा सा स्टूडेंट मूवमेंट इतना बड़ा कैसे बन गया कि एक ताकतवर प्रधानमंत्री को देश छोड़कर भागना पड़ा? ये सवाल शुरुआत से ही सबके जहन में था, लेकिन अब कुछ ऐसे खुफिया दस्तावेज सामने आए हैं जिसने इन सवालों का जवाब दे दिया है। एक तरफ तो बांग्लादेश में हुए तख्ता पलट का सबसे बड़ा राज खुल गया है, तो दूसरी तरफ बांग्लादेश में हिंदुओं के खिलाफ लगातार हिंसा हो रही है। तो चलिए पूरा खुलासा आपको बताते हैं और बताते हैं कि आखिर किसके इशारे पर बांग्लादेश में तख्ता पलट हुआ। नमस्कार, capital tv में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट।
बांग्लादेश में तख्ता पलट का खुल गया राज, किसके इशारे पर शेख हसीना के खिलाफ हुआ आंदोलन?
बांग्लादेश में हुए तख्ता पलट को लेकर अब एक ऐसा तगड़ा खुलासा हुआ है जिसके बाद जबरदस्त हंगामा मचा हुआ है। दरअसल किसके कहने पर बांग्लादेश में शेख हसीना के खिलाफ माहौल बनाया गया, इसके राज का पर्दाफाश हो गया है। दरअसल हाल ही में लीक हुए खुफिया दस्तावेज में इस बारे में सनसनीखेज खुलासा हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक ये सब कुछ America के इशारों पर हुआ। तख्ता पलट के लिए एक दो दिन से नहीं बल्कि महीनों से प्लानिंग चल रही थी। वहां rappers और समलैंगिक लोगों को बकायदा इसके लिए ट्रेन किया गया। एक ट्रेंड army बनाई गई, ट्रांसजेंडर डांस कंपटीशन तक कराए गए। ये रिपोर्ट मशहूर लेखिका Taslima Nasreen ने शेयर की है। इंटरनेशनल रिलेशंस पर काम करने वाली संस्था ग्रेजोन ने अमेरिकी विदेश विभाग के लीक दस्तावेजों के हवाले से कई सनसनीखेज खुलासे किए हैं। ग्रेजोन के मुताबिक इन दस्तावेजों से साफ पता चलता है कि अमेरिकी विदेश विभाग ने इंटरनेशनल रिपब्लिकन इंस्टीट्यूट आईआरआई को बकायदा शेख हसीना सरकार को अस्थिर करने का जिम्मा सौंपा था। आईआर रिपब्लिकन पार्टी की एक संस्था नेशनल एंडोमेंट फॉर डेमोक्रेसी की एक ब्रांच है। 40 साल से ये दुनिया भर में सरकार को हिलाने डुलाने के काम में लगी रही है। इसकी कमान सीआईए विलियम केसी के हाथ में रही है। दस्तावेजों से पता चलता है कि शेख हसीना को सत्ता से हटाने के लिए आईआरआई ने किस तरह से लाखों डॉलर खर्च किए। बांग्लादेश में विपक्षी दलों तक ये पैसे पहुंचाए गए, उन्हें ट्रेन किया गया, उन्हें बताया गया कि किस तरह आंदोलन करना है, युवाओं को कैसे इसमें झोंकना है। इसके लिए नेटवर्क बनाने का काम भी आईआरआई ने ही किया। कई रैपर और विभिन्न जातियों के नेता, एलजीबीटी कार्यकर्ताओं को इसके लिए ट्रेन किया गया। अमेरिकी दूतावास के अधिकारियों की मौजूदगी में ट्रांसजेंडर डांस कंपटीशन कराए गए। इन सभी को बांग्लादेश में तख्ता पलट कटआउट लगाने को कहा गया।
2018 में बना प्लान।
रिपोर्ट बताती है कि हसीना को सत्ता से बेदखल करने का प्लान 2018 में ही बन गया था। तब विरोध प्रदर्शन शुरू हुए, जब एक बस चालक ने हाई स्कूल के दो छात्रों की हत्या कर दी थी, तब हजारों की संख्या में युवा सड़कों पर उतर गए थे। सड़कों को सुरक्षित बनाने की मांग की थी। सरकार ने इन पर सख्ती की तो विरोध बढ़ता चला गया। इसके बाद हसीना सरकार को सख्त कानून लागू करना पड़ा। यहीं पर America को लगा कि छात्रों के दम पर सरकार को गिराया जा सकता है। बार-बार आंदोलन होने लगे, सरकार छात्रों पर सख्ती करती रही तो विपक्षी दलों को उकसाया जाता, उन्हें आंदोलन करने को कहा जाता। बाद में यही बवाल बड़ा हो जाता और दंगों की शक्ल ले लेता था। इससे शेख हसीना सरकार पर लोगों का गुस्सा बढ़ता गया। स्टूडेंट और शेख हसीना सरकार के बीच ये जंग 4 अगस्त को चरम पर पहुंच गई, जब सेना ने हस्तक्षेप किया और शेख हसीना को देश छोड़कर भागना पड़ा।
21 साल से कोशिश।
आईआरआई 2003 से ढाका में काम कर रही है। ये राजनीतिक दलों, अधिकारियों और तमाम लोगों की मदद करती है, उनके लिए कोर्ट तक जाती है। इसने पिछले 21 साल में हजारों लोगों की मदद की है और उनकी पूरी टीम बना ली है। यहाँ तक कि इनसे मदद लेने वालों में म्यूजिकल आर्टिस्ट और डांस कलाकार भी हैं। बाद में इन्हीं लोगों की मदद से अशांति फैलाने की कोशिश की गई। दावा तो ये भी किया गया है कि भारी विरोध के बावजूद जब 2018 में शेख हसीना की पार्टी को भारी जीत मिली तो आईआरआई के मंसूबों पर पानी फिरता नजर आया। इसके बाद इसने बकायदा army बनाना शुरू कर दिया, जहां रिसर्च के नाम पर 304 मुखबिरों का इंटरव्यू लिया गया। इसके अलावा 48 का समूह साक्षात्कार किया गया, 13 लोगों को अलग-अलग बुलाया गया। आखिर में इनमें से सिर्फ 170 लोग चुने गए। इन्हें ही शेख हसीना को सत्ता से हटाने का जिम्मा सौंपा गया।
हिंदुओं की सुरक्षा को लेकर एक्टिव America.
वहीं दूसरी तरफ America ने अब एक नया दाव भी चला है। दरअसल America ने कहा है कि वो चाहता है कि बांग्लादेश में अल्पसंख्यक समुदायों की रक्षा हो। देश में अल्पसंख्यक समुदाय से आने वाले हिंदू अपना सबसे बड़ा त्योहार दुर्गा पूजा मना रहे हैं। America का ये बयान बांग्लादेश में तत्कालीन प्रधानमंत्री शेख हसीना के इस्तीफे और अगस्त में उनके भारत चले जाने के बाद अल्पसंख्यक हिंदू समुदाय पर बढ़ते हमलों के मद्देनजर आया है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने अपने दैनिक संवाददाता सम्मेलन में कहा कि
निश्चित ही हम बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों के अधिकारों की रक्षा होते देखना चाहते हैं। मैथ्यू मिलर से कुछ धार्मिक कट्टरपंथियों द्वारा हिंदू समुदाय को उनके सबसे बड़े त्योहार दुर्गा पूजा के दौरान दी जा रही धमकियों के बारे में सवाल पूछा गया था, जिसके जवाब में उन्होंने ये बातें कही।
भारत ने बांग्लादेश की अंतरिम सरकार से दक्षिण एशियाई देश में हिंदू समुदाय के लिए शांतिपूर्वक धार्मिक आयोजन सुनिश्चित करने का आग्रह किया है। संयुक्त राष्ट्र की एक रिपोर्ट के मुताबिक बांग्लादेश में हिंसक विरोध प्रदर्शन के दौरान हिंदुओं के साथ-साथ 600 से अधिक लोग मारे गए हैं। बांग्लादेश में हसीना सरकार का पतन होने के बाद अल्पसंख्यक समुदाय धार्मिक कट्टरपंथियों से बढ़ते खतरे का सामना कर रहा है।
मोहम्मद यूनुस ने पीएम मोदी को दिया था आश्वासन।
आपको बता दें कि अगस्त में ही बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के मुख्य सलाहकार मोहम्मद यूनुस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से फोन पर बात की थी और हिंदुओं की सुरक्षा का आश्वासन दिया था। तब पीएम मोदी ने एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा था कि
प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस से टेलीफोन पर बात की। बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के मुख्य सलाहकार ने मौजूदा स्थिति पर विचारों का आदान प्रदान किया। लोकतांत्रिक, स्थिर, शांतिपूर्ण और प्रगतिशील बांग्लादेश के लिए भारत के समर्थन को दोहराया। उन्होंने बांग्लादेश में हिंदुओं और सभी अल्पसंख्यकों की सुरक्षा, संरक्षा और संरक्षा का आश्वासन दिया है।
वहीं दूसरी तरफ बांग्लादेश की अंतरिम सरकार ने नौ सदस्यों का एक संविधान सुधार आयोग बनाया है। इस आयोग का अध्यक्ष बांग्लादेशी अमेरिकी प्रोफेसर अली रियाज को बनाया गया है। ये संविधान सुधार आयोग 90 दिनों में सरकार को अपनी रिपोर्ट देगा। बांग्लादेश की सरकार बीएसएस समाचार एजेंसी ने ये जानकारी दी है। बांग्लादेशी मीडिया के रिपोर्ट्स के मुताबिक लोगों को सशक्त बनाते हुए एक प्रतिनिधि और प्रभावी लोकतंत्र स्थापित करने के लिए मौजूदा संविधान की समीक्षा और मूल्यांकन जरूरी है। इसके लिए इस आयोग का गठन किया गया है। अब ये सभी की राय पर विचार करते हुए संवैधानिक सुधार की सिफारिशों पर एक रिपोर्ट तैयार करेगा। नौ सदस्यीय इस आयोग में छात्र प्रतिनिधि महफूज आलम भी शामिल है। वह अंतरिम सरकार के मुख्य सलाहकार मोहम्मद यूनुस के विशेष सहायक भी है।
दुर्गा पूजा को लेकर हिंदुओं में दहशत।
वहीं दूसरी तरफ बांग्लादेश में दुर्गा पूजा को लेकर कट्टरपंथियों की धमकी के बाद हिंदू डरे हुए हैं। इसके चलते बांग्लादेश के सबसे बड़े अल्पसंख्यक समुदाय में दुर्गा पूजा को लेकर जोश फीका पड़ गया है। बांग्लादेश में हिंसा की बढ़ती घटनाओं के बीच ढाका में रामकृष्ण मिशन ने इस साल कुमारी पूजा नहीं मनाई है। इसके बाद मिशन ने मुख्य पूजा को खुले में ना करने का फैसला लिया। ये पूजा अब सभागार के अंदर ही मनाई जाएगी। द न्यू इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी रिपोर्ट में इस बारे में जानकारी दी है। ढाका में अल्पसंख्यकों के लिए काम करने वाले एक वरिष्ठ कार्यकर्ता ने नाम न बताने की शर्त पर टीएनआईई को बताया कि कट्टरपंथियों ने किसी भी तरह के साउंड का इस्तेमाल न करने की चेतावनी जारी की है। इससे पूरे देश में हिंदू डरे हुए हैं। कार्यकर्ता ने बताया कि वर्तमान स्थिति को देखते हुए रामकृष्ण मिशन ने दुर्गा पूजा सभागार के अंदर आयोजित की जाएगी।
कट्टरपंथियों के साथ अंतरिम सरकार।
बांग्लादेश में कट्टरपंथियों ने दुर्गा पूजा के दौरान माइक न लगाने के साथ ही किसी भी तरह के संगीत वाद्य यंत्र के इस्तेमाल को लेकर भी धमकी दी है। पूजा समितियों को पंडाल लगाने के लिए पांच लाख टका फिरौती के रूप में देने की मांग की जा रही है। इन कट्टरपंथियों को बांग्लादेश की अंतरिम सरकार की मौन सहमति मिली हुई है। कुछ दिन पहले ही बांग्लादेश के गृह मंत्री ने भी इसी के सुर में सुर मिलाते हुए हिंदुओं से दुर्गा पूजा में नमाज के पहले साउंड और पूजा रोकने की बात कही थी।
हिंदुओं के खिलाफ हिंसा।
पाँच अगस्त को शेख हसीना को ढाका छोड़ने के बाद से बांग्लादेश के कुल बहत्तर में से बासठ जिलों में हिंदुओं को निशाना बनाकर 2010 घटनाएं दर्ज की गई। इसमें हिंदू समुदाय के घरों, पूजा स्थलों और कार्य स्थलों पर तोड़फोड़ और भीड़ द्वारा हत्या शामिल है। बांग्लादेश की मौजूदा सरकार ने आगामी त्योहार के दौरान पूजा पांडालों और हिंदुओं की सुरक्षा का आश्वासन दिया है, लेकिन ये सब दिखावा है। किसी भी आरोपी को ना हिरासत में लिया गया और ना ही गिरफ्तार किया गया।
बांग्लादेश में घट रहे हिंदू।
बांग्लादेश में शेख हसीना के जाने के बाद अल्पसंख्यकों पर संकट खड़ा हो गया है। मौजूदा शासन हिंदुओं को आवामी लीग का समर्थन मानता है और उनके खिलाफ अत्याचारों पर आंख मूंदे हुए है। बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार की ये कहानी नई नहीं है। 1971 में जब बांग्लादेश के गठन के समय देश में हिंदू समुदाय आबादी का 21 प्रतिशत था, लेकिन अब ये मात्र 8.7 प्रतिशत रह गया है। अल्पसंख्यक कार्यकर्ता ने कहा कि लगता है कि मौजूदा शासन नहीं चाहता कि बांग्लादेश में कोई अल्पसंख्यक रह जाए। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital tv. नमस्कार।